सभी को नमस्कार। आज हर शख्स डरा हुआ है मोटापे से, BP से, शुगर से, heart attack से और भी बढ़ने वाली बीमारियों से। जैसे जैसे इलाज बढ़ रहा है, जैसे जैसे अस्पताल बढ़ रहे हैं, बीमारियां अपना तांडव दिन ब दिन नई नई आ रही है, तांडव ज़्यादा मचा रही है। ये सारी समस्या पैदा हुई है दादी नानी के नुस्खों की भूल पड़ना। हर घर के अंदर जो पहले वेद विद्यमान था, घर का वेद विद्यमान था, हर विदुषी थी महिला, वो सारी भूल पड़ गई। उसके कारण आज ये सारी बीमारियां बढ़ रही है। आज वापस उस सनातन संस्कृति की तरफ वापस लौट आइए। घर घर में सबको मजबूत बना दीजिए घरेलू नुस्खों से, Ayurveda से। ये आवश्यकता नहीं पड़ेगी ऑपरेशन की। इसलिए सारे नव आगंतुक जो बंधु हैं उनसे मैं करबद्ध निवेदन करता हूँ, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपको दादी नानी के नुस्खे बेहतरीन तरीके से प्रतिदिन नए नए लेके आता हूँ, ताकि आपका परिवार इसमें दक्षता हासिल कर हर व्यक्ति उच्च क्वालिटी का घर का वेद बन जाए, ताकि आपको ज़रूरत न पड़े ऑपरेशन की, न आपको आवश्यकता पड़े पैसा खर्च करने की, जांचों की, सारी समस्या मिट जाएगी, बड़ी बीमारी होगी नहीं। अगर आप दादी नानी के नुस्खों में दक्षता हासिल कर लेते हो, आप मान के चलिए इन नुस्खों में इतनी बड़ी क्षमता है कि आप कहीं अगर कोई भी बीमारी होगी तो वो दूर से देखेगी आपके घर को, लेकिन नज़दीक नहीं आएगी। इतनी पहले क्षमता थी, जब भी तो बीमारियां नहीं, अब बीमारियां कैसे बढ़ रही है, कॉमन सेंस की बात है। मैं जो आपको ऐसा ज़बरदस्त इतना आसान आज नुस्खा बता रहा हूँ, इस नुस्खे का उपयोग आप कर लेते हो। वैसे भी दही तो आप घर में खाते ही हो, उसके साथ केवल एक चीज़ मिला दीजिए, फिर देखिए चमत्कार। मैं तो ये निवेदन करता हूँ कि ये नुस्खा पूरे परिवार में सबको सेवन करवा दीजिए। आपके परिवार में किसी को heart attack होगा नहीं, heart attack की टेंशन खत्म हो जाएगी स्थायी रूप से। पूरे परिवार में मोटापा किसी को होगा नहीं, अगर मोटे हैं तो उसमें सुधार हो जाएगा। diabetes अपनी बाहें नहीं फैला सकता, और अगर है तो शुगर कंट्रोल हो जाएगी सात ही दिनों में, करके देख लीजिए। ये नुस्खा इतना बेहतरीन है कि cholesterol को कंट्रोल कर देगा, BP की शिकायत होगी नहीं है तो मिट जाएगी। आपकी नसों में अगर कहीं ब्लॉकेज आने लग गया है या खून आपका गाढ़ा पड़ने लग गया है तो उसको पतला कर देगी। नसों के अंदर ब्लॉकेज है उसको स्थायी रूप से ख़त्म कर देगी। इतना बेहतरीन है ये नुस्खा। महिलाओं में अगर पीरियड्स की समस्या है, टाइम ऊपर नीचे है, सारी समस्या मिट जाएगी। बालों की समस्या, बाल झड़ रहे हैं और कोई बालों की विकृति आई है, वो भी जड़ मूल से ख़त्म कर देगा ये नुस्खा। आपकी स्किन में अगर किसी प्रकार की शिकायत है, स्किन अगर ड्राई रहने लग गई है, आप ये नुस्खा आजमा लीजिए, फिर देखिए इस नुस्खे का चमत्कार। अलसी ले लीजिए 100 ग्राम, उसको लोहे की कढ़ाई में हल्का सा भून लीजिए, हल्की आंच पर भूनना है। जब वो चटक चटक बोलने लग जाए उस दौरान आप उसको उतार कर दूसरे पात्र में डाल देना, नहीं तो क्या है कि वो अलसी की जो गुणधर्म है, उसकी जो क्षमता है वो ख़त्म हो जाएगी। ऐसा करने के बाद में जब अलसी ठंडी हो जाती है तो उसको आप कूट पीस के बेहतरीन तौर पे पाउडर बना दीजिए। इस अलसी वाले पाउडर के 2 चम्मच आप दही में मिलाकर बेहतरीन तरीके से हिला दीजिए।
और उसका सेवन कर लीजिए। अगर इसमें टेस्ट आपको ठीक न लगता है और टेस्टी बनाना है तो गुड़ इसमें मिला दीजिए। ये कंटिन्यू उपयोग करते ही सात दिनों में ही आपको स्पष्ट मालूम पड़ने लग जाएगा कि आपकी जो BP बढ़ रही थी वो कंट्रोल हो गई है, आपका cholesterol है वो कंट्रोल हो गया है, शुगर में बहुत कुछ परिवर्तन आ गया है, आपके जोड़ों के दर्द है वो कम होने लग गए, आपकी जो गोड़ों जोड़ों में जो चिकनाई थी वो कम हो गई तो उससे परिपूर्ण होने लग जाएगी, समस्त प्रकार के वात रोगों की छुट्टी हो जाएगी, मोटापा कम होने लग जाएगा, स्पष्ट आपको मालूम पड़ जाएगा। केवल जो गर्भावस्था में माताएं बहनें हैं वो उसका सेवन न करें, जिनको एलर्जिक शिकायत है वो इसका उपयोग नहीं करें, और जिनको बीस एक दिन बाद में, पंद्रह दिन बाद में अगर सर्जरी करवानी है तो पंद्रह दिन पहले, चौदह दिन पहले इसको बंद कर दीजिए। बाकी इसके कोई दुष्प्रभाव नहीं है। आपने पूरा वीडियो देखा, आप आपके परिवार के लिए सबसे महत्वपूर्ण है और परिवार आपके लिए महत्वपूर्ण है। इन दोनों की सुरक्षा के लिए आप दादी नानी के नुस्खों की तरफ आप लौट रहे हैं। बहुत बहुत बधाई के पात्र हो आप। ये जानकारी आपको बहुत बढ़िया लगी, आप इसका उपयोग करोगे, मेरी तरह दूसरों का भी भला चाहते हैं इसलिए इसको शेयर करोगे। एक लाइक मेरे लिए।